motherboard और laptop इंडस्ट्रीज के अंदर अभी ज्यादातर यूज हो रहे हैं मॉस्फेट। ट्रांजिस्टरों के जैसे मॉस्फेट के अंदर कंफ्यूजन नहीं है। ट्रांजिस्टरों के अंदर ज्यादातर कंफ्यूजन ये रहता था बेस, कलेक्टर, एमीटर। इसके अंदर बेस कहीं पे भी हो सकता है, ऐसे ही कलेक्टर और एमीटर भी पिन नंबर एक, दो या तीन में से कहीं पे भी हो सकते हैं। तो मॉस्फेट के अंदर इन सभी चीजों का पूरा सॉल्यूशन है। मॉस्फेट के अंदर लेफ्ट साइड पे रहने वाला पिन नंबर वन पे जो है उसको हमेशा बोला जाता है गेट। पिन नंबर जो दो है उसको बोला जाएगा ड्रेन, और इसका सोर्स तीन नंबर की पिन कहलाएगी सोर्स। तो यहां पे गेट, ड्रेन और सोर्स ये तीन नाम दे दिए। अभी बेस की जगह पे कार्य कर रहा है गेट, कलेक्टर और एमीटर की जगह पे कार्य कर रहे हैं ड्रेन और सोर्स। यहां पे अभी मॉस्फेट को हमें जानने की विधि के अंदर दूसरी चीज ये भी ध्यान में रखनी पड़ती है, एन चैनल मॉस्फेट और पी चैनल मॉस्फेट। ज्यादातर डेस्कटॉप motherboard ओं के अंदर एन चैनल मॉस्फेट यूज होते हैं, लैपटॉपों के अंदर एन चैनल और पी चैनल दोनों तरह के मॉस्फेट यूज होते हैं। मॉस्फेट को ऑपरेट करने की विधि, वो मॉस्फेट कैसे पहचाने, हम अभी उसी के बारे में थोड़ा ध्यान से देखेंगे। तो यहां पे ड्रेन, सोर्स और गेट जो है, तो जिसके ड्रेन के साथ में डायोड का कैथोड जुड़ा होता है और जिस डायोड के एनोड के साथ में सोर्स जुड़ा होता है, ऐसे मॉस्फेट को कहा जाएगा एन चैनल मॉस्फेट। ये तो यहां पे आपको ग्राफिकली बताया है, लेकिन अगर फिजिकली मॉस्फेट को चेक करना है तो उसके लिए भी एक आसान रीत है कि ये एन चैनल मॉस्फेट है या पी चैनल मॉस्फेट है, उसको इजीली कैसे पहचाने। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी की रेंज के अंदर रखिए या फिर अपना टू किलो ओम्स की रेंज के अंदर या फिर डायोड की रेंज के अंदर रखिए। अभी मल्टीमीटर की जो दो प्रोब है, ब्लैक प्रोब और रेड प्रोब, तो ब्लैक प्रोब को आपको ऊपर लगाना है, रेड प्रोब को आपको नीचे लगाना है। अभी यहां पे बीच में देखो डायोड है, यानी कि ये हुआ कैथोड, ये हुआ एनोड। तो जब आप ऐसे लगाएंगे ऊपर ब्लैक प्रोब नीचे रेड प्रोब, तो आपको फॉरवर्ड बायस दिखाई देगी। फॉरवर्ड बायस के अंदर चार सौ से लेके छह सौ सात सौ तक के ओम्स आपको दिखाई देंगे, यानी कि वो हुआ अपना फॉरवर्ड बायस। अगर उसी प्रोब को आपने उल्टा कर दिया, यानी कि रेड प्रोब को ऊपर लगाया, ब्लैक प्रोब को नीचे लगाया, तो ये हो जाती है रिवर्स बायस। तो रिवर्स बायस में आपको मल्टीमीटर में कोई भी रेटिंग बताएगा नहीं, कोई भी रेजिस्टेंस आपको बताएगा नहीं।
तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मॉस्फेट है एन चैनल, यानी कि आप ड्रेन के ऊपर ब्लैक प्रोब लगाते हो, यानी कि ड्रेन के ऊपर कैथोड लगा है, और अगर आपको कोई ना कोई रेजिस्टेंस दिखाई देती है तो वो मॉस्फेट कहलाएगा एन चैनल मॉस्फेट। और ऐसे मॉस्फेटों को ऑपरेट करने के लिए उसके गेट के ऊपर पॉजिटिव सप्लाई ही दिया जाता है। इसको हम थोड़ा विस्तार से आगे देखते हैं कि गेट के वोल्टेज को कैसे ऑपरेट करना है, लेकिन पहले हम लोग देखते हैं ड्रेन से सोर्स की ओर वोल्टेज को कैसे ले जाए। यहां पे कैथोड और एनोड, इन दोनों चीजों का डिस्क्रिप्शन यहां पे लिखा हुआ है। Drain connected to the diode cathode, और यहां पे दूसरा है source connected to diode anode. इसका मतलब होता है ये एन चैनल मॉस्फेट है। तीसरी जो हमारी लीड है वो है हमारी गेट। गेट जो है वो अलग चीज है, यानी कि गेट का कनेक्शन आपको किसी भी रेंज में, मल्टीमीटर की किसी भी रेंज में गेट का कनेक्शन आपको ड्रेन और सोर्स के साथ में कैसे भी नहीं बताएगा। यानी कि मल्टीमीटर का प्रोब आप कैसे भी रखो, उल्टा करके भी एक बार चेक करो तो भी गेट का कनेक्शन आपको उसके साथ में नहीं दिखाई देगा। अगर आपका गेट का कनेक्शन किसी भी तरह दिखाई देता है तो वो शायद मॉस्फेट नहीं है, या फिर वो मॉस्फेट लीकेज है, या फिर वो मॉस्फेट शॉर्ट है, अगर वो मॉस्फेट है तो। तो यहां पे गेट का कनेक्शन आपको कभी भी नहीं बताएगा, और यहां पे ड्रेन और सोर्स के बीच में आपको कनेक्शन बताएगा, लेकिन किस कंडीशन में, अगर वो एन चैनल है तो ब्लैक प्रोब ऊपर रेड प्रोब नीचे, और वैल्यू अगर मिलती है तो वो एन चैनल मॉस्फेट। उससे बिल्कुल उल्टा पी चैनल मॉस्फेट के अंदर ड्रेन के साथ में आपको लगेगा डायोड का एनोड, और नीचे की ओर यानी कि सोर्स की ओर लगेगा कैथोड। इसको भी चेक करने की विधि वही है और आसान चीज है कि आपको रेड प्रोब ऊपर रखना है, ब्लैक प्रोब नीचे रखना है। अगर ये रखने से अगर आपको चार सौ ओम से लेके सात सौ ओम्स तक के बीच की कोई वैल्यू अगर आपको दिखती है, यानी कि फॉरवर्ड बायस अगर आपको मिलता है, तो ये मॉस्फेट हो गया पी चैनल मॉस्फेट। अगर आप उसको रिवर्स करते हैं, यानी कि ब्लैक प्रोब को ऊपर रेड प्रोब को नीचे करते हो, तो वो हो जाता है रिवर्स बायस। तो उस Level पे आपको कोई भी वैल्यू नहीं बताएगा। तो ये ड्रेन और सोर्स एक दूसरे के साथ में ऐसे कनेक्टेड है। आपके पास में वर्डिंग दिया गया, ये पी चैनल है, आगे जो हमने देखा वो था एन चैनल मॉस्फेट। इसके साथ में भी गेट का कनेक्शन बिल्कुल नहीं होगा, गेट एक अलग चीज है।
अभी ये मॉस्फेट पूरा वर्क कैसे करता है? मॉस्फेट को सर्किट की लोड के अनुसार लगाया जाता है। सर्किट के अंदर से विद्युत का प्रवाह कैसे हो रहा है, विद्युत का वहन किस तरफ से हो रहा है, उस अनुसार पी चैनल और एन चैनल के मॉस्फेटों को सिलेक्ट किया जाता है। पहले हम लोग देख लेते हैं अलग अलग तरह के मॉस्फेट कि अलग अलग तरह के मॉस्फेट कैसे आपको देखने को मिलेंगे डेस्कटॉप, motherboard और लैपटॉपों के अंदर। तो जो अपने रेगुलर आते हैं ड्रेन, सोर्स और गेट, इसके अंदर बीच में जो ये अपना जो दो नंबर का जो पिन है, तो ये भी ड्रेन है और ये भी ड्रेन है। तो ये कनेक्शन हमारा ड्रेन का कनेक्शन, ये गेट का कनेक्शन और एक सोर्स का कनेक्शन। तो एक अपने रेगुलर मॉस्फेट यही आते हैं। दूसरी तरह के जो मॉस्फेट आते हैं जो अभी अभी के लेटेस्ट motherboard ओं के अंदर, लेटेस्ट लैपटॉपों के अंदर आपको इस तरह के मॉस्फेट देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ ऐसी आठ पिनें होंगी। इसके अंदर पॉइंट वन यहां पे होगा, जहां पे पॉइंट है उसके नीचे वाली पिन को कहलाएगा एक नंबर की पिन, यानी कि एक दो तीन नंबर की पिन हमेशा सोर्स रहेगी, चार नंबर की पिन हमेशा गेट बनेगी और एक दो तीन चार नंबर की पिन हमेशा ड्रेन रहेगी। अगर आप मल्टीमीटर से उसको चेक करेंगे तो एक दो तीन के बीच में आपको जीरो ओम्स की रेजिस्टेंस बताएगी, यानी कि फुल कंटिन्यूटी बताएगी। वैसे ही पांच छह सात आठ के बीच में भी आपको फुल कंटिन्यूटी दिखाई देगी। तो इसको भी चेक करना है ये एन चैनल है या पी चैनल मॉस्फेट है, तो उसका तरीका बिल्कुल आसान है। ब्लैक प्रॉब को आप कहीं पे भी रखिए, इन चार पिनों में से कहीं पे भी पिन पे एक प्रॉब रखिए ब्लैक प्रॉब को, रेड प्रॉब को आपको एक दो तीन में से कहीं पे भी रखिए, अगर आपको वैल्यू दिखती है फॉरवर्ड बायस में तो ये एन चैनल मॉस्फेट है। अगर आपको रेड प्रॉब लगाने से और नीचे ब्लैक प्रॉब लगाने से वैल्यू मिलती है तो ये पी चैनल मॉस्फेट है। हमें गेट का कनेक्शन अभी चेक नहीं करना है। गेट के कनेक्शन के लिए आगे के चैप्टर के अंदर मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे चेक किया जाता है। तो ये दूसरी तरह का मॉस्फेट आया। तीसरा मॉस्फेट जो अपना रेगुलर ट्रांजिस्टर के जैसा ही दिखने वाला मॉस्फेट है, पैकेज कोई भी कैसा भी बना सकता है। इस पैकेज के अंदर आई सी भी आ सकती है, मॉस्फेट भी आ सकता है, ट्रांजिस्टर भी आ सकता है, डायोड भी आ सकता है। तो रेगुलर अपने ट्रांजिस्टर देखे जैसा दिखने वाला मॉस्फेट, आई सी के तरह दिखने वाला मॉस्फेट, तो इसके अंदर भी स्टैंडर्ड नियम है, पिन नंबर वन, टू और थ्री हमेशा सोर्स रहेंगे, चार नंबर की पिन आपकी हमेशा गेट रहेगी और पांच छह सात आठ नंबर की पिन आपकी हमेशा ड्रेन रहेगी। यहां पे एक दो तीन नंबर की पिन एक दूसरे के साथ में जुड़ी हुई है। मल्टीमीटर से आपको इन तीनों के ऊपर कंटिन्यूटी दिखाई देगी, इन चारों के ऊपर भी आपको कंटिन्यूटी दिखाई देगी, यानी कि पांच छह सात आठ वो भी इंटरनली एक दूसरे के साथ में जुड़ी हुई है। और चार नंबर की पिन है, इसका कनेक्शन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, यानी कि वो है अपना गेट।
तो Laptop के अंदर इस तरह के मॉस्फेट यूज होते हैं। सबसे ज्यादा यही मॉस्फेट अपने Laptop के अंदर लगते हैं। जिसको आसान तरीके से पहचानने की विधि यह है, अगर किसी बोर्ड के अंदर आपकी एक, दो और तीन नंबर की पिनों के पैड, पैड यानी कि जहां पे ये आईसी मोल्ड होती है, वो पैड अगर आपको एक दिखे, पांच, छह, सात, आठ नंबर की पिनों के पैड भी एक ही दिखे, यानी कि एक ही पैड के ऊपर उसको मोल्डिंग किया हुआ है, तो वो कहलाएगा मॉस्फेट। वो आईसी नहीं है, आईसी के पैकेज में वो एक मॉस्फेट है। तो आपको उसको आसानी से चेक करने की विधि भी मैंने अभी आपको बताई, कैसे आप उसको चेक कर सकते हैं। इस तरह के पैकेज में भी मॉस्फेट आते हैं, ये कहलाएंगे टीनी मॉस्फेट। अभी यहां पे मैंने बताया वैसे ये चार जो है वो ड्रेन, एक दो तीन नंबर की पिन जो है वो है सोर्स, और जो चार नंबर की एक पिन है वो है गेट। तो ये तो हुए अपने मॉस्फेटों के प्रकार। अभी इन सभी मॉस्फेटों को हम सर्किट के अंदर लगा के लोड के द्वारा चेक करेंगे कि मॉस्फेट कार्य कैसे करते हैं और इसकी जरूरत क्या है। मॉस्फेट और ट्रांजिस्टर एक तरह की इलेक्ट्रॉनिक स्विच है। इसका काम इलेक्ट्रॉनिकली स्विच on या फिर ऑफ करने की क्रिया करना है। यहां पे देखिए, एक मॉस्फेट के ऊपर अगर मैं ड्रेन के ऊपर पॉजिटिव बारह वोल्ट में देता हूं, बारह वोल्ट का पॉजिटिव सप्लाई अगर मैं इसके ड्रेन के ऊपर देता हूं और इसके सोर्स के साथ में एक लोड लगा के मैंने रखा है, लोड के तौर पे यहां पे मैंने बल्ब लगा के रखा है, इसकी जगह पे और कोई भी चीज हो सकती है और कोई भी लोड हो सकता है। तो ये लोड लगा के हमने रखा है। हमें करना क्या है, इस बल्ब को हमें जलाना है। हमारा फंक्शन यहां पे ये है, लेकिन इनके बीच में एक ये मॉस्फेट लगा है, ये मॉस्फेट कैसे कार्य करता है वो अभी हम आगे देखेंगे। तो बारह वोल्ट का जो सप्लाई है यहां से निकला, इसके बीच में लगता है एक डायोड, और डायोड का कौन सा किनारा लगा है, तो ड्रेन के साथ में कैथोड जुड़ा है, यानी कि ये एन चैनल मॉस्फेट है। अभी ये सप्लाई यहां से आगे डायोड के लिए ये वोल्टेज सप्लाई वर्जित है एन कैथोड से एनोड की ओर जाने के लिए, यानी कि ये सप्लाई यहां पे आके रुक जाएगा। अब ये स्विच ऑफ कंडीशन हो गई। जैसे ही हमने हमने यहां पे लॉजिक लो रखा है, यानी कि गेट को ऑपरेट नहीं किया है, लेकिन जैसे ही हमने यहां पे गेट के ऊपर लॉजिक हाई किया, यानी कि गेट क्या कार्य करता है पहले इस बात को समझते हैं। तो ये सप्लाई Level तो यहां पे आके रुक गया। अभी यहां पे ग्राफिकली देखिए, इसके अंदर से दो जंपर ऐसे निकाले हैं, ये गेट का पैड है, ये पैड जो है ये गेट के कनेक्शन के साथ में, यहां पे जीरो वोल्ट है यानी कि ये लॉजिक लो सिग्नल कहलाता है, और ये सिग्नल कहलाता है logic high. Basically digital electronics के अंदर इस चीज को ऐसे समझाया है कि लॉजिक लो यानी कि टी टी एल आई सी के लिए लॉजिक Level अलग होता है, सीमोस आई सी के लिए लॉजिक Level अलग होता है। यहां पे हम लॉजिक लो बोल रहे हैं यानी कि यहां पे जीरो वोल्ट है, हम ऐसा समझ के चलते हैं जीरो वोल्ट यानी कि लॉजिक लो, और यहां पे पांच वोल्ट, तो पांच वोल्ट यानी कि लॉजिक हाई। तो जब हम यहां पे लॉजिक लो देंगे तो ये सप्लाई यहीं पे खड़ा रहेगा, लेकिन जैसे ही मैंने यहां पे लॉजिक हाई किया यानी कि पांच वोल्ट का सप्लाई मैंने गेट को दिया, अब ये देखो गेट अलग से है, अब ये गेट जुड़ गया कहां पे, तो ड्रेन की लाइन से सोर्स की लाइन के बीच में ये गेट जुड़ गया। तो इससे क्या होगा कि बारह वोल्ट का सप्लाई अगर आपने यहां पे दिया, अब ये डायोड के कारण ये सप्लाई आगे जाएगा नहीं, लेकिन आपके गेट के द्वारा ये सप्लाई यहां से आके गेट के ऊपर से होके सोर्स के ऊपर जाएगा। तो ये सप्लाई यहां से निकला, यहां पे आया, गेट के द्वारा सोर्स के ऊपर गया, सोर्स से बाहर निकल गया। अभी हमारे लोड के ऊपर वोल्टेज आ गया। यहां पे हमने एक चीज देखी कि गेट जो है वो डायोड को बाईपास कर देता है। डायोड को बाईपास यानी कि यहां पे डायोड का जो फंक्शन है वहां पे डायोड का फंक्शन को इसने मिटा दिया, यानी कि उसने शॉर्टकट दे दिया इलेक्ट्रॉन को जाने के लिए। तो ये क्रिया तभी संभव हो सकती है जब हम गेट को ऑपरेट करें। तो यहां पे गेट का काम क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिकली स्विच की तरह। इसके लिए एक आपको मैं उदाहरण बताता हूं कि मैंने आपको पहले भी ये बोला कि गेट का कनेक्शन ड्रेन और सोर्स के साथ में आपको कहीं पे भी नहीं दिखाई देगा, यानी कि ये वोल्टेज गेट के ऊपर कभी भी नहीं आएंगे, इसका आउटपुट हमेशा सोर्स के ऊपर होगा। तो इसके लिए एक उदाहरण मैं आपको समझाता हूं कि इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में से आया हुआ जो सप्लाई है वो सप्लाई हमारे घर की घर के वायरिंग के द्वारा हमारी स्विच बोर्ड में आता है। तो गेट जो है वो आप उसको समझ लीजिए स्विच है, और जो इलेक्ट्रॉन हमारे स्विच तक आए, जैसे हम लोग on करते हैं वो इलेक्ट्रॉन स्विच के द्वारा जाते हैं अपने बल्ब के अंदर या ट्यूबलाइट के अंदर या पंखे के अंदर, बराबर। तो यहां पे हमारे गेट का काम होता है सिर्फ और सिर्फ स्विच on करना, यानी कि गेट यानी कि आप खुद हो, आप खुद स्विच को on करते हो।
तो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के केबल को आप छूते नहीं हो, लेकिन एक इंसुलेटर के द्वारा आप स्विच on करवाते हो और सप्लाई को आप जाने देते हो। तो यही क्रिया इलेक्ट्रॉनिकली हम लोग motherboard की पीसीबी के अंदर या फिर laptop की पीसीबी के अंदर हम लोग करवाते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉनिकली एक स्विच है और इसको on और ऑफ करने के लिए सिग्नल है या तो लॉजिक हाई या तो लॉजिक जीरो, यानी कि Computer दो ही भाषा समझता है, लॉजिक हाई और लॉजिक जीरो। तो वही लॉजिक यहां पे भी काम में लिया गया है, लॉजिक हाई और लॉजिक जीरो। जब लॉजिक जीरो रहेगा तब सप्लाई अपना बंद रहेगा, जब लॉजिक हाई रहेगा तब सप्लाई अपना चालू रहेगा।